गिरहों के राजकुमर बुद्ध एक निश्चित अब्दी के बाद रासी परिवर्तन या फिर इस्तिती में बदलाप कर रहे हैं। ऐसे ही बुद्धी के दाता 2 अप्रेल को सोबा 3 बच कर 18 मिनिट पर मेश रासी में बक्री हो रहे हैं। बुद्ध का बक्री होना कई रासियों के लिए चुनवति पूर सावित होने वाला है। तो आइए जोतिस आचारे पंडित पंकच पाठक से जानते हैं किन रासियों को नुकसान होगा और उनके बचने के उपाए। बुद्ध हो रहे हैं बक्री। 2 अप्रेल 2024 से बुद्ध जो है वा बक्री होने जा रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि जो ग्रह रहते हैं वे निश्यत अबदी में रासी परिवर्तन करते हैं, लक्षर परिवर्तन करते हैं, अपनी गती या चाल में परिवर्तन करते हैं, उसी प्रकार ग्रह जो हैं मारगी होते हैं और कभी-कभी ग्रह जो बक्री होते हैं, बक्री होना वास्तव में लोगों की माननेता ऐसी है कि वह अपनी राप्ती से पीछे की और आते हैं अलस्तों में जब उनकी गति बहुत तेज more than or राती है Êजिती से वहां चोफंहें की कुम होती है थैसा ठीज होता हे कि अificación क्या वह बकरी हो रहा है तो बुद्ध का संबंद जो है बुद्धित छम्ता के सांथ होता है विचार करना नर्णे लेने की संथा यह सब जो है लेखन व्यापार इत्यादी जो कारें बुद्धित से संबंदित होते हैं तो जब बुद्ध गरह वक्री होता है तो व्यक्ति को बहुत शांती के सांथ क अभीरता दिखाते हैं बहुत जल्दी निर्णे लेते हैं तो कई वार उनको कार्यों में जो है वासाफल तागी भी चास्ती होतकी है ऐसा बुद्ध के बक्री होने का प्रभाव है परिवार में समाज में कारिस्थल में अपने लिए गए निर्णे के कारण उनको अफुमान दैन लिए उनको की स्सामना करना परसथा है कि वूँद के वक्री होने का जो नकारात्मक प्रभाव पढ़ने जा रहा है उनमें में मेंसरासी, ब्रशबरासी और करकरासी के पहले भाव में ब्रशब रासी के दूसरे भाव में और कर्क रासी के दस्वे भाव में इस बुद्ध के बक्री होने का प्रभाव होता दिखाई दे रहा है तो ये जो तीनों रासियां हैं, इन रासियों को धन की आनी हो सकती है, पड़ा या आपरत्यासित कोई खर्ट सामने आकर कि ख़ला हो सकता है, केरियर में गिरावट, नोकरी में परिवर्टन हो सकता है, नोकरी जा सकती है, नोकरी में ट्रांसफर हो सकता है, या किसी प्रकार क का बदलाव हो सकता है आप गलत वहीं के सिकार हो सकते हैं इन्वेश्टमेंट भी सोच समझ करके करें और बरतमान समय में चब तक बुद्ध बक्री रहेगा इन तीन रासी के जात्कों को शेर मार्केट हुआ सच्चा हुआ लाइट्री हुए या इस प्रकार अचानक धन लाव कराने वाले किसी भी बावसाय में किसी भी कार में धन का इन्वेश्टमेंट नहीं करना चाहिए नहीं तो यह किसी लंबे ढटे में जा सकते हैं